दोस्तों, अगर आप अपने शुगर की बीमारी से परेशान हो गए हैं या मोटापे से परेशान हो गए हैं और इन दोनों बीमारियों को दूर करने के लिए एक औषधि की तरफ देख रहे हैं तो आज का ये वीडियो आपके लिए खास है। अगर आपके फैमिली में पहले से शुगर की बीमारी चलती आ रही है या मोटापे की बीमारी चलती आ रही है पीढ़ी दर पीढ़ी, यानी कि दादाजी को भी था मान लीजिए, पिताजी को भी हुआ या माताजी को, और आपको भी होने की संभावना है, तो उस संबंध में भी ये बेस्ट औषधि है। जो लोग इसका प्रयोग जान जाएंगे सही तरीके से, उनको ये समस्या नहीं होगी, जिनको है उनको कंट्रोल में ला देगी। जी हाँ, यानी कि उनकी ये समस्या खत्म कर देगी। गुडमार के बारे में हम बात कर रहे हैं, इसका कैसे प्रयोग करना है और ये कैसे इन बीमारियों को दूर करती है, इस वीडियो में अंत तक बने रहिए तो अच्छे से आप समझ सकेंगे। ये वीडियो हम खास तौर पर आपके लिए लेकर के आए हैं, जो कि महर्षि वाग्भट्ट जी द्वारा लिखित आयुर्वेदा की बुक से लेकर के आए हुए हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा और एक कार्य कर दीजिए तो हमें बेहद खुशी होगी। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जब भी आप करते हैं हमें बेहद खुशी होती है, और आप अपना कीमती कमेंट्स जरूर दीजिए हम आपके लिए, ताकि और अच्छी वीडियो लेकर के आते रहें। आइए अब समझते हैं इस वीडियो में पूर्णतः कि कैसे इसका प्रयोग करना है और किस प्रकार से कौन-कौन सी बीमारी को दूर करती है। थोड़ा कहीं बोरिंग भी लगे तो इसके लिए क्षमा कीजिएगा, लेकिन वीडियो में अंत तक बने जरूर रहिएगा क्योंकि आपको एक शर्तिया बहुत अच्छी जानकारी मिलेगी। गुडमार को संस्कृत में मेष श्रृंगी कहा जाता है। यह गुड़ प्लस मार दो शब्दों के मेल से बना हुआ है। गुड़ का अर्थ होता है मीठा और मार यानी कि नष्ट करने वाली, यानी कि मीठे को नष्ट करने वाली है। आयुर्वेद में इसीलिए इसे अकेले या फिर मधुमेह रोधी अन्य दवाओं के साथ मिला करके, खास करके जो ब्लड शुगर लेवल को नियंत्रित करने के लिए दवाएं होती हैं उनके साथ इस्तेमाल की जाती है। बहुत कमाल की औषधि है। कई रोगों में इसे अलग-अलग तरह से इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि आइए सबसे पहले समझ लेते हैं कि आप शुगर का स्तर अगर कम करना चाहते हैं तो कैसे प्रयोग करेंगे। गुड़मार की हरी पत्तियों को आप चबाना स्टार्ट कर दीजिए। कितनी मात्रा चबानी है ये अंत तक बने रहिए, हम आपको बताएंगे, और इसकी चाय कैसे बनानी है वो भी बताएंगे। आप चाहें तो आधे चम्मच सूखे पाउडर को पानी से ले सकते हैं। खून में शुगर के स्तर को ये कम करती है। इंसुलिन बनाने की क्षमता बढ़ने के साथ ही आंतों में शुगर का अवशोषण कम हो जाता है, इसीलिए यह मधुनाशिनी कहलाती है। मधुनाशिनी का मतलब होता है कि मधुमेह रोग का नाश करने वाली है। इसके अलावा ये संक्रमण रोधी गुण से भरपूर है। जी हाँ, गुड़मार में उपस्थित तत्व शरीर के विषाणुओं से लड़ करके रोगों की संभावना को घटा देता है, इसलिए इसका प्रयोग जरूर करना चाहिए। कैसे करना है ये हम तुरंत आपको बता रहे हैं। बस ये भी जान लीजिए कि ये आपके मेटाबॉलिज्म में सुधार करके वजन को भी कम करता है। तो इन तीनों लाभों को अगर आपको लेना है तो कैसे प्रयोग करना है। सबसे पहले क्या करना है आपको कि मधुमेह के लिए गुड़मार की दो से तीन पत्तियां लेना है। जी हाँ, हरी पत्तियां लीजिएगा। इसके बाद इन्हें चबा चबा करके खाइए और ऊपर से पानी पी लीजिए। या फिर अगर ये पॉसिबल नहीं है कि आपको हर रोज़ ताज़ा पत्तियां मिल सके तो आप पत्तियां ले आइए एक साथ और उनको सुखा लीजिए। हर रोज़ दो से चार ग्राम सूखी पत्तियों का पाउडर आवश्यकता के अनुसार आप सुबह शाम लीजिए, आपको फ़ायदा होगा। गुड़मार सत्व का अगर आप प्रयोग कर रहे हैं तो 500 मिलीग्राम की मात्रा में सुबह शाम आप ले सकते हैं। इससे ज़्यादा मात्रा मत लीजिएगा, नहीं तो आपको फ़ायदा नहीं होगा। अब तीसरा तरीका आपको इस्तेमाल करने का बता रहे हैं, जो सबसे पॉपुलर तरीका है और लोग इस तरीके से प्रयोग करना ज़्यादा पसंद करते हैं। आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों द्वारा तैयार की जाने वाली हर्बल चाय की तरह गुड़मार के पत्तों की चाय का आप उपयोग कर सकते हैं आसानी से। इसके लिए आप क्या करें कि इसकी चाय बनाएं। जी हाँ, गुड़मार की पत्तियों की चाय बनाएं। आपको चीनी जो है बॉडी में उसको बाहर करने में ये मदद कर देगी। एक कप चाय बनाने के लिए चाय के बर्तन में गुड़मार की पत्तियों को डाल लीजिए और इसमें गर्म पानी मिला लीजिए। आप इसमें चाहें तो अन्य चाय जैसे कि ग्रीन टी वगैरह भी मिला सकते हैं, जो कि आपके वजन को कम करने में मदद करती हैं। भोजन करने से पहले इस चाय का अगर एक कप सेवन करते हैं तो आपके सेहत के लिए और अच्छी बात हो जाती है। खास तौर पर जब आप कुछ मीठा खाते हैं, ऐसे समय में इस चाय का सेवन बहुत ज़रूरी हो जाता है और ख़ास करके जिनको आनुवांशिक प्रॉब्लम है मधुमेह की, उनको तो ज़रूर इसका सेवन करना चाहिए। इससे शुगर का जो लेवल है बॉडी में वो बैलेंस रहता है। आप चाहें तो गुड़मार की चाय को दिन में तीन बार तक ले सकते हैं, लेकिन एक बार ही पिएं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इससे अधिक मात्रा का सेवन मत कीजिएगा, नहीं तो आपको फ़ायदे की जगह नुकसान होने लगेगा। तो I think आप गुड़मार के उपयोग को समझ गए होंगे। मधुमेह, मोटापा और संक्रामक बीमारियों से अगर परेशान रहते हैं या ये परेशान करता है आपको कि आप चाहते हैं कि ये ना हो, तो चाय पीना छोड़ करके इस चाय का सेवन स्टार्ट कर दीजिए। गुड़मार की पत्तियां ले आइए, आप चाय जो भी बनाइए उसमें इसे डाल दिया कीजिए, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगी, आपको बहुत से नुकसान से बचाएगी। ग्रीन टी पीते हैं तो उसमें ज़रूर इसकी कुछ एक पत्तियों को डाल दिया कीजिए। हरी पत्तियां हैं तो बेस्ट बात है कि आप उसकी एक से दो पत्तियां डाल दीजिए चाय में, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं। ऐसी नई वीडियो के लिए हमारे साथ बने रहिए। बने रहने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।